Hello bakers, Punam's cooking and baking में आप सबका स्वागत है। तो आज फिर से आ चुका है मेरे पास एकदम अर्जेंट वाला ऑर्डर। तो जल्दी जल्दी से मैंने स्पॉन्ज बेक कर लिया और इसे ठंडा वगैरह करके ना क्रम कोट करके रख दिया था। तो इसमें मेरे ना 45 मिनट से ऊपर हो चुके हैं। अभी मैंने फाइनल आइसिंग करना शुरू किया है। तो कस्टमर ने कोई डिज़ाइन बताई नहीं थी, तो मैं कुछ भी बनाने वाली हूँ। कुछ भी का मतलब है आज मैं बेकरी स्टाइल केक बनाने वाली हूँ। तो दोस्तों ये वाला ना pineapple फ्लेवर का केक था, क्योंकि कस्टमर ना वो भी नहीं बता पाए कि उनको कौन सा चाहिए, तो मैंने pineapple फ्लेवर हाफ के जी का केक रेडी कर दिया है। तो देखिए बेकरी वाले केक होते क्या है, बेसिकली ना बेकरी वाले केक होते हैं जो न्यूट्रल जेल के साथ गार्निशिंग यूज़ करके या क्रीम के साथ गार्निशिंग यूज़ करके काम किया जाता है। तो यहाँ पे ना मैंने एक ड्रॉप ले लिया है पर्पल कलर और उसे स्क्रैपर में ही डाल के क्रीम में अच्छे से फैला दिया है। देख रहे हैं ना आप, बहुत अच्छे से ये काम हो जाता है। तो आपको अलग से कोई क्रीम वगैरह फेंटने की ज़रूरत नहीं पड़ती। पहले तो ना मैं दो कलर डालने वाली थी, बट ना मैंने सोचा पता नहीं फिर ना दो कलर मिल के कुछ ना तीसरा अतरंगी कलर ना बन जाए, तो इसलिए फिर मैंने छोड़ दिया, एक ही कलर इस्तेमाल किया और ऊपर भी अच्छे से यहाँ फिनिशिंग कर दी है। तो बेकरी स्टाइल केक के लिए आज ना मैं न्यूट्रल जेल का यूज़ करूँगी, ठीक है। तो आगे लास्ट तक से ज़रूर से ज़रूर वीडियो में बने रहिए कि मैं आज क्या नया करने वाली हूँ, थोड़ा नया कलर कॉम्बिनेशन ट्राई करने वाली हूँ, नई कोई डिज़ाइन। तो यहाँ पे ना मैंने सिलिकॉन ब्रश से भी अच्छे से फिनिशिंग दे दी है। और देखिए मैंने ना क्रीम में ही कलर डाल दिया था और उसे मैं डालने लगी थी। तो यहाँ पे मुझसे गलती हो गई, काम बचाने के चक्कर में, हड़बड़ी के चक्कर में मैंने न्यूट्रल जेल में कलर मिला दिया होता तो एक ही बार में काम हो जाता ना, क्रीम में मिलाया बट वो एकदम ज़्यादा ना पतली हो गई, तो फिर से मुझे दोबारा काम करना पड़ा न्यूट्रल जेल में कलर मिलाकर, ठीक है। तो कभी-कभी हड़बड़ी के चक्कर में गड़बड़ी हो जाता है, समय कम हो ना तो तभी ये काम हो जाता है, पूरा मैसी गड़बड़ी सा पता नहीं क्यों। तो यहाँ पे ना देख रहे हैं जैसे मैंने बस ऐसे ड्रिपिंग कर दिया है, क्योंकि आज मैंने बोला ना कुछ नया मैं ट्राई करने वाली हूँ। तो ये ना काफ़ी अच्छा लग रहा था, अगर ऐसे भी मैं छोड़ दूँ ना तो ये काफ़ी अच्छा लग रहा था। हाँ, इसके साथ ना येलो वगैरह कुछ बीच-बीच में ड्रॉप दे देती ना तो भी बढ़िया लगता, बट ना मैंने सोचा कि कस्टमर को ऐसा ना लगे कि ये डिज़ाइन बहुत सिंपल हो जाएगा, तो फिर थोड़े बहुत गार्निशिंग वगैरह मैं डालूँगी। मतलब ना अगर मैं कवर नहीं करती गार्निशिंग से भी ऐसा सिंपल भी रखती ना, जैसे कि मैंने बोला कि उसे पर्पल को कॉम्प्लीमेंट करते हुए येलो या कुछ ना लाइट कलर डाल देती साइडों में, जैसे ये ड्रिपिंग डले हैं तो काफ़ी अच्छा लगता, बट ना वही है बहुत ना कस्टमर को सादा लगता है, इसलिए फिर ना मैंने गार्निशिंग ऐड किए। और देखिए स्टार नोजल मैंने नॉर्मली ले लिया और बहुत पास-पास से ये वाला डिज़ाइन फटाफट से बन जाता है, ये वाला बॉर्डर जो है ना, और काफ़ी सुंदर भी लग रहा है। तो बढ़िया लग रहा है ना ये वाला डिज़ाइन।
तो थोड़े बहुत गार्निशिंग का पिटारा मैंने खोल लिया है, क्योंकि मेरे पास ना वाइट में या कुछ ना कलर वाले चॉकलेट गार्निशिंग बनाने का समय नहीं था, है ना। कुछ गार्निशिंग मैंने बना कर रख लिए थे, urgent order आजकल आ रहे हैं तो मेरे गार्निशिंग ख़त्म हो चुके थे तो तो जितने मेरे से बन पड़े उसी को मैं यहाँ इस्तेमाल करूँगी। और यहाँ मैंने क्या किया, एक रोसेट बनाया और उसमें देख रहे हैं ना न्यूट्रल जेल डाल दिया। तो ये ना थोड़ा अलग टाइप से पैटर्न लगेगा, आप ऐसा भी ट्राई कर सकते हैं। कई बार हमें ना खुद अपने मन से भी कई चीज़ें ट्राई करनी पड़ती है ना, केक देख के कॉपी तो कोई भी कर सकता है, बट ना मन में उस चीज़ को ध्यान रखकर हमें डिज़ाइन सोचना पड़ता है, बनाना पड़ता है, कलर कॉम्बिनेशन भी सोचना पड़ जाता है, ठीक है। तो ऐसी छोटी छोटी चीज़ें हैं सीखनी पड़ती है। मैं भी लर्नर ही हूँ, अभी भी मैं काफ़ी चीज़ें सीख रही हूँ। तो ये अच्छा लग रहा है मुझे, तो मैंने ऐसा सोचा और डाल दिया, अच्छा ही लग रहा है। बट हाँ, दो गार्निशिंग से नहीं होगा, मैं काफ़ी सारे अभी ऐड करने वाली हूँ। तो यहाँ पे जो भी दो तीन प्रकार के हैं ना, जो मुझे अच्छे लगते जाएँगे वो मैं इसमें स्टिक करते जाऊँगी। और देखिए टूट गया ना, क्योंकि चॉकलेट बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है, हल्का सा भी ना थोड़ा बहुत हाथों की गर्मी मिली है जो भी, वो ना थोड़े टूट जाते हैं। तो ये वाला काम आराम से करना होता है, ठीक है। तो अभी देखिए लाइट भी चली गई और अभी शाम हो चुका है, तो फिर भी ना काम तो जारी रखना है, वैसे इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा। मेरा केक ना ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है, थोड़ा बहुत कसर बचा है, एक दो मिनट का काम ही बचा हुआ है। तो यहाँ पे ना मैंने ब्लैक वाले थोड़े से स्प्रिंकल डाल दिए हैं और साथ के साथ गोल्डन वाले भी मैं ऐड कर दूँगी और पूरा कवर नहीं करूँगी, बस थोड़ी थोड़ी जगह रख दिया है। बेकरी में आपने देखा होगा स्प्रिंकल ऐसे ही थोड़ी थोड़ी जगह ना रख दिए जाते हैं, है ना, पूरे छिड़के नहीं जाते, वो वाले भी डिज़ाइन अच्छे लगते हैं। तो मैंने वही बनाने की ट्राई करी है। और यहाँ पे लास्ट में ना मैंने गोल्डन स्प्रे डस्ट कर दिया है, क्योंकि ना मुझे पर्पल के साथ ब्लैक वैसे ही ना मतलब दोनों डार्क साइड में चले जा रहे थे, ठीक है। तो इसके साथ पीला तो मैं नहीं कर पाई, तो मैंने सोचा गोल्डन ही स्प्रे कर देती हूँ, कलर कॉम्बिनेशन ठीक से बैठ जाएगा। और सच में गोल्डन डालने के बाद में काफ़ी अच्छा कलर कॉम्बिनेशन इसका हो गया है। तो ये केक का लुक तो ना लास्ट तक आप अगर है मेरे वीडियो में तो देख पा रहे होंगे, काफ़ी अच्छा बन चुका है और एकदम बेकरी स्टाइल बन गया है। और कस्टमर भी आया ना तो उनको इतना पसंद आया। लेकिन हाँ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है और मेरे वीडियोस हेल्पफुल लगते हैं तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाइए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। राधे राधे।